आज हम बनाएँगे एनर्जी से भरपूर Sugerfreeladdu. Mahashivratri स्पेशल लड्डू हम बना रहे हैं। इसमें हमने चीनी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया और खाने में भी काफ़ी स्वादिष्ट होते हैं और काफ़ी हेल्दी होते हैं लड्डू। तो आप इन्हें बना करके एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकती हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम और देखते हैं हम ये dry fruits laddu कैसे बनाते हैं। तो देखिए अभी काफ़ी ये गर्म है, तो इस टाइप से हम हल्का गुनगुन ही रहेगा तभी हम इसके लड्डू बांध लेंगे। लड्डू बहुत जल्दी बन जाते हैं और हमें ध्यान रखना कि बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए। तो इस टाइप से करके हम देखिए सारे लड्डू जितने भी हैं पहले हम बना लेंगे। हेलो दोस्तों, Kavyakitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे khajur ke laddu. तो इसके लिए देखिए हमने ये 500 ग्राम खजूर लिया है। तो इसको हम पहले कट कर लेंगे। तो इसको हम थोड़ा इसके जो बीज है उसको निकाल देंगे, थोड़ा बड़ा बड़ा ही हम इसको कट कर लेंगे। तो ये ध्यान रखना कि हमें इसमें बीज बिल्कुल भी नहीं चाहिए, तो बीज हम सारे निकाल देंगे। और जो ये खजूर है काफ़ी सॉफ्ट होता है, तो इसे कटने में भी बहुत टाइम नहीं लगता है। तो इस टाइप से करके हम जितना भी है सारे खजूर हम पहले कट कर ले रहे हैं। तो देखिए सारे खजूर हमने कट कर लिया और इसके बीज देखिए जितने भी हैं इनको हमने निकाल के अलग कर दिया है। अब हम नारियल हमने लिया, तो ये आधा नारियल हमने लिया है, तो इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। नारियल हम छीलेंगे नहीं, ऐसे ही कद्दूकस करेंगे। तो ये जो बड़े साइड में है थोड़ा बड़ा बड़ा सा हम ऐसे कद्दूकस करेंगे। आप चाहो तो इसे पीस में भी कट कर सकती हैं, छोटे छोटे चाकू। तो देखिए सारा जो हमने ये नारियल लिया था इसको कद्दूकस कर लिया। अब कुछ हमने ड्राई फ्रूट्स में लिए, ड्राई फ्रूट्स में हमने काजू लिया, बादाम। तो जो काजू है दो टुकड़े में ही है, तो काजू हम नहीं कट करेंगे। और बादाम है तो इसके हम दो दो पीस कर लेंगे, बहुत छोटा बादाम नहीं हम कट करेंगे। और दो दो पीस हम कर इस टाइप से करके, और जितना ही बादाम है पहले कट कर लेंगे। सारे बादाम को हम पहले कट करके अलग कर लेंगे। तो देखिए एक प्लेट में हमने काजू, बादाम और नारियल जो हमने कस किया तो उसको निकाल लिया। एक कढ़ाई में हम एक चम्मच के करीब देसी घी लेंगे, छोटा एक चम्मच ले रहे हैं। और इसमें हमने जो एक काजू, बादाम और नारियल को लिया था इसको हम पहले अच्छे से भून लेंगे। और बहुत ज़्यादा इसे हम जलाएंगे नहीं, हल्का सा दो से तीन मिनट के लिए हम इसे भूनेंगे। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाएगा। तो इसके बाद देखिए हम इसको अब निकाल लेंगे। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। और इसको एक हम थाली या प्लेट में जिसमें भी हमें लड्डू तैयार करने हैं उसी थाली में हम इसको पहले निकाल ले रहे हैं। और देखिए उसी कढ़ाई में हमने दो चम्मच के करीब हमने ये खसखस लिए हैं, तो खसखस के दाने, तो इसको हम ऐसे ही रोस्ट कर लेंगे इसे कढ़ाई में। और उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे उसी थाली में निकालेंगे जिसमें हमने सब ड्राई फ्रूट्स निकाले, उसे हम निकाल करके और इसमें और देखिए उसी कढ़ाई में हम एक चम्मच देसी घी ले रहे हैं, फिर से हम वो छोटा एक चम्मच लेंगे और घी अच्छे से देखिए गर्म हो गया। तो इसमें हमने जो एक खजूर कट किए थे, खजूर को घी में डाल करके इनको हम पहले अच्छे से भून लेंगे। और इसकी फ्लेम हम ध्यान रखना कि फ्लेम जो है मीडियम रखेंगे और जो कढ़ाई जो भी हम लेंगे तो मोटे तले की थोड़े लेंगे ताकि ये जले ना और आसानी से अच्छे से पक भी जाए। इसको हमें अच्छे से पका लेना ताकि एकदम उसमें मिक्स हो जाने चाहिए जितने भी हैं। तो इसे अब हम मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए इसे हम पकाएंगे पहले। तो देखिए खजूर काफ़ी हद तक सॉफ्ट होने लगा है। तो इसको हम बराबर चला रहे हैं क्योंकि इसे हमें छोड़ना नहीं है। और इस टाइम में क्या करेंगे, हम दो चम्मच, छोटे दो चम्मच के करीब हम इसमें पानी डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो खजूर है थोड़ा जल्दी से गल जाएगा और थोड़ा इसका टेस्ट भी अलग चेंज हो जाता है। और इसका जो पानी है इसमें जितना हम भूनेंगे तो पानी इसमें सूख जाता है, पर ये क्या खजूर जल्दी से गल जाता है। तो इसलिए हमने दो चम्मच के करीब पानी लिया, छोटे दो चम्मच हमने पानी लिए। ये ध्यान रखना बहुत पानी नहीं डालना है, सिर्फ दो चम्मच पानी डाल करके और इसको हम अच्छे से पका लेंगे। जब तक ये खजूर गल नहीं जा रहा तब तक हमें इसे चलाते हुए पकाना है। तो देखिए खजूर पाँच मिनट बाद अच्छे से गल गया है। अब हम इस टाइम में इसमें एक चम्मच के करीब देसी घी ले रहे हैं। तो हमने कुल तीन चम्मच देसी घी लिया है। अब घी में हम इसको अच्छे से पहले भून लेंगे जितना भी खजूर है। और देखिए अच्छे से ये गल गया है, बिल्कुल भी एकदम सॉफ्ट सा हो गया है और ये लड्डू बनने लायक हो गया। तो इस टाइप से हमने देखिए पहले इसको अच्छे से हम भून लेंगे और इसके बाद हम इसमें अब जितना भी ड्राई फ्रूट्स हमने ले रखा है उसको हम मिक्स करेंगे। तो देखिए भूनते भूनते जो खजूर ने घी जितना भी हमने डाला था वो घी इसने छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। इसका मतलब है कि खजूर अच्छे से सॉफ्ट हो गया, पक गया है। तब हम इसमें जितने भी हमने ड्राई फ्रूट्स ले रखे थे इसको हम इसमें अब मिक्स करेंगे। इस टाइम हमने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है। अब हम इसमें सारे जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं इसको हम इसमें पहले कढ़ाई में ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा डाल करके तब हम मिक्स करेंगे ताकि जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं ये खजूर में अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो क्योंकि हम इसे बगैर चीनी के बना रहे हैं, खजूर वैसे ही मीठा होता है, तो इसलिए हमने इसमें चीनी का इस्तेमाल नहीं किया है। तो इसी टाइप से हम सारा जितना भी ड्राई फ्रूट्स है पहले हम कढ़ाई में ही मिक्स कर देंगे। और गैस की फ्लेम हमने ऑफ़ कर दी है, वरना अब जल जाएगा ये, तो जलने की स्मेल आने लगेगी, तो इसलिए हमने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है। और जितना भी ड्राई फ्रूट्स है देखिए अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। अब इसको हम एक थाली में पलट ले रहे हैं। तो देखिए थाली में हमने गिरा लिया और हल्का सा मीडियम सा या अभी गुनगुना है तो तभी हम इसके लड्डू अब बना लेंगे, क्योंकि ठंडा हो जाएगा तो जमना स्टार्ट हो जाता है। तो इसलिए हम इसको अब इस टाइप से करके देखिए लड्डू हम बना लेंगे। तो लड्डू की साइज़ जैसे भी आपको रखनी है छोटी बड़ी, उस हिसाब से लड्डू की साइज़ आप रख सकती हैं। और इससे पहले भी मैंने लड्डू की कई रेसिपी अपने चैनल पे शेयर भी की हैं, तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप चाहें तो उस, उसको भी देख सकती हैं। तो इस टाइप से हम सारे लड्डू पहले बना के तैयार कर लेंगे।
तो देखिए ये सारे लड्डू बन के तैयार हो गए हैं, dry fruits laddu. तो इसको आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकती हैं, किसी भी एयरटाइट डिब्बे में भर के आप फ्रिज में रख दीजिए। काफ़ी टाइम तक ये ख़राब नहीं होते हैं, खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होते हैं। तो देखिए ये एनर्जी से भरपूर लड्डू बन के तैयार हो गए हैं, khajur ke laddu या dry fruits laddu. तो आप इन्हें एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकती हैं। और इस शिवरात्रि में आप इसे ज़रूर बनाइए। तो ये आप इसे व्रत में भी खा सकती हैं और काफ़ी हेल्दी होते हैं, तो बच्चे और बड़े सभी को ये पसंद आते हैं लड्डू। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं। आप अपने अनुभव भी हमसे ज़रूर शेयर करें।